गाइज आज की डेट में दो इम्पॉर्टेंट अपडेट है। पहली तो मून नाइट की और दूसरी Deadpool और Wolverine की। तो सबसे पहले आज हम लोग बात करेंगे moonknight season 2 के बारे में, उसके बाद सेकंड टॉपिक पर आएंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप लोग पता होगा moonknight सीज़न 1 एक सोलो टीवी सीरीज़ था जो कि बिल्कुल एक नया कैरेक्टर लाया था और ऑडियंस उसकी दीवानी हो गई थी। जैसे जैसे हम लोग एक एक एपिसोड आगे बढ़ रहे थे वैसे ही ऑडियंस की क्यूरियोसिटी का लेवल भी बढ़ता जा रहा था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे सीज़न 2 हॉल्ट में चला गया था क्योंकि विलेंस की प्रॉब्लम आ गई थी। लेकिन अब वो चीज़ सॉल्व हो गया है और इस पर हम लोग को 2-3 अपडेट मिली है। तो सबसे पहली अपडेट, सीज़न 2 शायद इसी साल शूटिंग शुरू हो जाएगी और हम लोग को जो मेन कैरेक्टर है इस सीज़न में वो जेक लॉकली दिखाई देगा। अब आप लोग जानते हैं जेक लॉकली जो है वो मार्क की तीसरी पर्सनालिटी है जिसके बारे में उसे खुद नहीं पता और कोनशू अभी उससे अपना काम निकलवा रहा है। और जेक का भी सूट ऑडियंस देखना चाहती थी, लेकिन गाइज वो हम लोग को सीज़न 1 में देखने को नहीं मिला। लेकिन ऑडियंस को पूरा विश्वास है कि यहाँ पे जेक लॉकली का भी खुद का एक स्पेसिफिक सूट है जब कोनशू उस पर हावी होता है एक तरीके से, और वो सूट हम लोग को सीज़न 2 में दिखाया जाएगा, वो काफ़ी बेहतरीन होगा। लेकिन इसी के साथ चलिए बात कर लेते हैं विलन की। अब पहले तो कैंग के ही कोई वेरिएंट का विलन दिखाया जाने वाला था, जोनाथन मेजर्स का केस जब तक अटका हुआ था। लेकिन अब कहा जा रहा है कि जब कैंग रिकास्ट हो गया है तो कैंग का वेरिएंट तो रहेगा ही, प्लस हम लोग को कैंग के वेरिएंट के साथ एक और विलन दिखाया जाएगा जिसका हम लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, जो कि अभी तक नहीं दिखाई दिया, जो कि हर कांड के पीछे है, वो है मेफेस्टो। अब यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि एक साथ दो विलन रहेंगे, कैंग और मेफेस्टो। और अगर मेफेस्टो भी आ गया दोस्तों तो एक चीज़ तय है कि ये जो है moonknight season 2 ये हम लोग को सीधे ले जाने वाला है मिडनाइट सन में, जिसकी वजह से दोस्तों यहाँ पे आगे जाके हम लोग को घोस्ट राइडर, पनिशर ये सब देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे इसे थोड़ा सा और एडवांस बनाने की ज़रूरत है और मे बी अभी तक डिसीजन फाइनल नहीं हुआ है, लेकिन इसके बारे में सोचा जा रहा है कि क्यों ना इस बार moonknight season 2 को हम लोग आर रेटेड बना दें। क्योंकि दोस्तों हम लोग देखे थे कि मून नाइट फाइटिंग काफ़ी अच्छी करता था, लेकिन अगर वही सीक्वेंस हम लोग को आर रेटेड में देखने को मिलता तब तो भाई मज़ा आ जाता। लेकिन फ़िलहाल इस पे सिर्फ अभी चर्चा चल रही है, कंफर्मेशन नहीं है, क्योंकि R rated Marvel TV series एक बहुत बड़ा कदम होगा मार्वल स्टूडियोज़ के लिए, या फिर कह सकते हैं मार्वल टेलीविज़न के लिए, जो कि एक नई ब्रांच खुल गई जिसके अंडर अब ये आने वाला है। हालांकि बात करें केमियोज़ की तो सुनने में आ रहा है कि ब्लेड का केमियो हम लोग को moonknight season 2 में देखने को मिलेगा और बाद में जाके ब्लेड की इंपॉर्टेंस और बढ़ जाएगी अगले मार्वल मूवीज़ प्रोजेक्ट के लिए। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या इस बार हम लोग को पहला कोई ऐसा टीवी सीरीज होगा जो कि हम लोग को आर रेटेड में देखने को मिलेगा? क्योंकि अगर ऐसा हो जाएगा तो बहुत मज़ा आने वाला है। हालांकि बात करते हैं अब अपने अगले अपडेट की, जो कि है Deadpool थ्री से। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि moonknight का केमियो उसमें होगा, लेकिन अभी मुझे इस बात पर विश्वास नहीं है। हम लोग एक थ्योरी की बात करने वाले हैं जो कि सुनने में काफ़ी ज़बरदस्त है। अब इसे आप लोग लीक मत समझिएगा, सिर्फ एक थ्योरी है ये। अब यहाँ पे हम लोग को पता होगा, जब हम लोग ने Deadpool और Wolverine का ट्रेलर देखा था तो यहाँ पे पता चला था कि Wolverine अपने यूनिवर्स के खात्मे के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और हम लोग Wolverine को एक जगह बैठा हुआ देखते थे जहाँ पे जितने भी म्यूटेंट्स हैं सबकी एक तरीके से ग्रेव बनी हुई थी। लेकिन आखिरकार ऐसा क्या हो गया जिसकी वजह से सिर्फ उस यूनिवर्स में Wolverine बचा और बाकी सब ख़त्म हो गए थे। तो यहाँ पे दोस्तों ये थ्योरी आती है सीधे कॉमिक बुक से, जहाँ पे उस यूनिवर्स का जो विलन है वो और कोई नहीं बल्कि खुद मिस्टीरियो है। अब भाई ये वही मिस्टीरियो है जिसे हम लोग ने नो वे होम में देखा था और जो कि पीटर पार्कर की लाइफ को बर्बाद कर दिया और एंड तक, यानी कि पीटर पार्कर की लाइफ एंड तक बर्बाद हो गई, मल्टीवर्स से विलन तक आ गए थे फेस रिवील होने के बाद। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जो मिस्टीरियो है वो Wolverine को ऐसा ट्रिक कर दिया था कि Wolverine को लगा जितने भी उसके म्यूटेंट्स दोस्त हैं वो सब विलन्स हैं और Wolverine गुस्से में सबको ख़त्म कर देता है। बाद में जब वो ट्रिक हटाता है तो पता चलता है उसने अपने हाथों से अपने लोगों को ख़त्म कर दिया और उसी वक्त टीवी उसके पीछे लग जाती है, क्योंकि ऐसा होना नहीं। फिलहाल दोस्तों देखा जाए ये एक कॉमिक बुक इंस्पायर्ड स्टोरी है जो कि सही साबित हो सकती है, क्योंकि यार मिस्टीरियो को हम लोग देखें वो ट्रिक यूज़ करने में कितना ज़्यादा माहिर है, यानी कि स्पाइडरमैन की स्पाइडर सेंस को भी बीट कर देता है अपने ट्रिक की वजह से। तो ज़रा सोचिए वो लोगन के साथ क्या कुछ नहीं कर सकता है। लेकिन सवाल ये आता है कि अगर उस यूनिवर्स में वो दिखाई जाएगी यानी कि मिस्टीरियो, तो क्या उसका रोल जेक जिलेनहॉल ही प्ले करने वाले हैं? क्योंकि रियल लाइफ में आप लोग को पता होगा रायन, ह्यू और जेक तीनों काफ़ी अच्छे दोस्त हैं। तो मे भी ऐसी पॉसिबिलिटी बनती है कि जेक को एक बार फिर मौका मिले मिस्टीरियो की कॉस्ट्यूम पहनने का और अपना कमाल दिखाने का।